हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है आज की वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं jio financial services के ऊपर कि jio financial services जब से लिस्ट हुआ है तब से गिर क्यों रहा है। मैं आपको बहुत सिंपल चीज तरीके से समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए, रिलायंस इंडस्ट्री जो है वो पार्ट है इंडेक्स का, और जब jio financial services रिलायंस से अलग होता है तो उसके बाद जिन जिनके पास रिलायंस था उन्हें एक एक शेयर दिया जाता है, यानी जिसके पास रिलायंस के सौ शेयर उसके बाद jio financial के सौ शेयर हो गए फ्री में, और इसका इंपैक्ट रिलायंस पे नहीं पड़ता। अगर आप रिलायंस के चार्ट को देखेंगे तो उस पर कोई खास इंपैक्ट नहीं पड़ा, जैसे वो नॉर्मली चल रहा था वैसे ही चल रहा है। तो मतलब फ्री में आ गए jio financial के शेयर्स। अब देखिए, जिनके पास jio financial के शेयर्स आए अब उन्हें या तो प्रॉफिट बुक करना होगा तो वो सेल कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे ये मेजर पॉइंट नहीं है कि जिन्हें फ्री में मिले उन्हें प्रॉफिट बुक करना था उन्होंने सेल करना शुरू कर दिया, और जिससे लगातार लोअर सर्किट लगता जा रहा है। अगर आप चार्ट देखेंगे jio financial services का तो यहाँ पे एक दो तीन चार, चार बार लोअर सर्किट लग चुका है, और चार बार लोअर सर्किट लग रहा है पाँच पाँच परसेंट का। क्यों? पाँच पाँच परसेंट का सर्किट लगने का मतलब ये है कि ये जो स्टॉक था ये ट्रेड फॉर ट्रेड या ट्रेड टू ट्रेड के अंदर लिस्ट हुआ था, और जब भी स्टॉक ऐसे में लिस्ट होता है तो उसके अंदर जो भी अपर सर्किट और लोअर सर्किट लगने की लिमिट होती है वो फाइव परसेंट होती है, जो कि jio financial में फाइव परसेंट है। अब अपर सर्किट और लोअर सर्किट लगने का मेन रीज़न ये है कि ये हुआ इंडेक्स के अंदर लिस्ट, और इंडेक्स के अंदर जो बहुत सारे म्यूचुअल फंड है, ईटीएफ है, वो ट्रैक करते हैं। जैसे कि आपने सुना होगा कि कुछ म्यूचुअल फंड होते हैं जो निफ्टी फिफ्टी पे बेस्ड होते हैं, कुछ होते हैं जो किसी और इंडेक्स पे बेस्ड होते हैं। तो jio financial बन गया इंडेक्स का पार्ट। लेकिन खबर ये आ रही है कि उनतीस अगस्त के बाद से jio financial इंडेक्स का पार्ट नहीं रहेगा, यानी जो म्यूचुअल फंड इंडेक्स को ट्रैक करते थे उन्हें अब अपने पोर्टफोलियो में से jio financial services को हटाना होगा, वो भी जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी, क्योंकि उनतीस अगस्त के बाद से तो ये खत्म ही हो जाएगा, इंडेक्स के अंदर रहेगा ही नहीं। तो इसी वजह से वो जो सेल कर रहे हैं लगातार, इस वजह से हमें यहाँ पे लोअर सर्किट देखने को मिल रहा है। अभी हमारे लिए इसमें क्या ज़रूरी हो जाता है कि अगर हमारे पास पोजीशन है और हम उसे बेच पा रहे हैं तो बेच देते हैं, क्योंकि लोअर सर्किट कब तक लगा रहेगा इसकी कोई गारंटी नहीं है। और जो दूसरी चीज़ निकल कर आ रही है वो ये है कि रिलायंस की एजीएम एनुअल जनरल मीटिंग होने वाली है अट्ठाईस अगस्त को, तो हो सकता है उसका इंपैक्ट भी हमें स्टॉक के ऊपर देखना पड़े। अब देखिए, मेरे पास रिलायंस का कोई शेयर्स नहीं था, क्यों? क्योंकि मैं रिलायंस में ट्रेड नहीं करता, बहुत बड़ा शेयर्स है, बहुत धीरे धीरे करके मोमेंटम आता है इसके अंदर, तो मैं इसे हमेशा ही इग्नोर कर देता हूँ। तो जिनके पास ये शेयर्स है वो अभी इसे बेचने का ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि लोअर सर्किट कब तक चलेगा कोई गारंटी नहीं है। हो सकता है उनतीस तारीख तक चले, उनतीस के बाद भी चले, या कल परसों में ही खत्म हो जाए, लेकिन लोअर सर्किट चल रहा है। जिस दिन लोअर सर्किट खत्म होगा उस दिन आपको इसके अंदर थोड़ा सा जिगजैग मूवमेंट देखने को मिलेगी। क्यों? क्योंकि फिर जो इंस्टीट्यूशनल होंगे उनके तो खत्म हो चुके होंगे शेयर्स, तो जो रिटेलर्स बचे होंगे वो सेल कर रहे होंगे, क्योंकि इंस्टीट्यूशनल से पहले रिटेलर सेल नहीं कर पाएंगे, उनके पास बल्क ऑर्डर होंगे और उन्होंने पहले से ही सेल ऑर्डर प्लेस कर रखा होगा। तो जब इंस्टीट्यूशनल के शेयर्स खत्म हो जाएंगे तब रिटेलर्स बेच रहे होंगे, और रिटेलर्स कहाँ बेचेंगे? लोअर पॉइंट पे। जब रिटेलर्स लोअर पॉइंट पे बेच रहे होंगे तो उस समय जिगजैग मूवमेंट बन रहा होगा, और वो जिगजैग मूवमेंट पे जो लोग बाय कर रहे होंगे वो jio financial services के शेयर को बाय कर रहे होंगे बिल्कुल बॉटम पे।
तो पॉसिबिलिटी है कि जिस दिन ये लोअर सर्किट खत्म होगा और जिगजैग वाला मोमेंट खत्म हो जाएगा, उसके बाद स्टॉक के अंदर अपर सर्किट लगेगा। अगर अभी तक मैं आपको दिखाऊं तो ये जो स्टॉक है ऑलमोस्ट 15 टू 18 परसेंट गिर चुका है, 18 परसेंट के अराउंड नीचे गिरा हुआ है। अभी कितने दिन और गिरेगा इस बात की कोई गारंटी नहीं है, लेकिन अगर ये 40-50 परसेंट तक नीचे गिर जाता है तो एक बहुत अच्छी बाय हो जाएगी, क्योंकि जो स्टॉक 262 के अराउंड लिस्ट हुआ है वो आपको 132 में मिल रहा है। मेरे हिसाब से तो एक अच्छी बाइंग होगी। और मैंने jio financial के फाइनेंशियल्स देखे हैं, वो इतने बुरे नहीं हैं कि ये स्टॉक 130 रुपीज़ की भी वर्थ ना रखता हो। मैं आपको इसलिए ये बता रहा हूँ क्योंकि अगर आपको मौका मिले, आप रिस्क, हायर रिस्क लेने के लिए रेडी रहते हैं, तो जब इसका लोअर सर्किट खत्म होता है और मौका मिलता है तो आप छोटी सी कैपिटल लेके, मान लीजिए कि पचास हज़ार की कैपिटल है तो पाँच हज़ार से आप इसके अंदर थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं। मैं तो लूँगा क्योंकि मैं एक बहुत रिस्की ट्रेडर हूँ और मैं ऐसी ट्रेड बिल्कुल भी नहीं छोड़ता, क्योंकि ऐसी ट्रेड के अंदर जो प्रॉफिट होता है तो बहुत ह्यूज प्रॉफिट होता है, कुछ ही दिन के अंदर बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हो जाता है। और देखिए ये जो ट्रेड टू ट्रेड के अंदर चल रहा है ये चलेगा दस दिन, यानी इकतीस अगस्त के आसपास तक चलेगा। तो उसके बाद इसका जो सर्किट है वो फाइव परसेंट का ना हो गया, वो भी बड़ा हो जाएगा, तो मोमेंटम और भी ज़्यादा बड़ा देखने को मिलेगा। और सपोज कीजिए कि अगर ये दस परसेंट का सर्किट में बदल जाता तो तीन दिन अगर अपर सर्किट में लग गया तो थर्टी परसेंट तो ऐसे ही आपके हाथ में आ जाना है। तो बस गाइस इस वीडियो में इतना ही, इसे मैं यहीं खत्म करता हूँ। मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा। Bye bye.